Hello my dear student, welcome to my YouTube channel AK study villa. I am your tutor Abhay Kumar. आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। तो जैसे कि जो भी बिहार बोर्ड के स्टूडेंट हैं और क्लास 12th agriculture से कर रहे हैं, और आप सभी जानते हैं कि agriculture बिहार में 1520 सीटों के लिए सिर्फ होता है। 1520 बच्चे जो हैं agriculture की पढ़ाई करते हैं और हर ज़िले में 40 सीट है। तो अगर आप agriculture पढ़ रहे हैं तो इस यूट्यूब चैनल पर एकदम नए सिरे से आप सभी को agriculture का कोर्स बिल्कुल मुफ्त करवाया जाएगा। यानी कोई भी आप सभी को बहुत सारे पैड क्लासेस जो हैं, आप सभी को पैड क्लासेस लेने की ज़रूरत नहीं है। दो तीन हज़ार पैसे जो हैं रुपए आप सभी को खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल फ्री में आपको इस यूट्यूब चैनल से आप सभी को agriculture का syllabus, आप जितनी भी agriculture में आप पूछे जाते हैं आपको और chapter जो भी है उसके आज जानकारी को प्राप्त कर लेते हैं और आपको नए सिरे से सारा syllabus जो है के अनुसार आपकी पढ़ाई बिल्कुल मुफ्त ही होगी। ठीक है, तो जैसा कि मैंने पहले भी पढ़ाया है और agriculture के syllabus को किया है, अब नए सिरे से हम लोग फिर से इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सभी को agriculture का syllabus और पूरी तरीके से जितनी पढ़ाइयाँ हैं जो कि इलेवेंथ में क्लास में और 12th क्लास में agriculture के स्टूडेंट हैं उनके लिए मैं वीडियो लेकर आया हूँ। तो जो भी स्टूडेंट बिहार बोर्ड के हैं और agriculture के हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बिल्कुल निःशुल्क में आप सभी को इस यूट्यूब चैनल पर पढ़ाया जाएगा। चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो दिया गया है whatsapp group दिया गया है, agriculture स्टूडेंट ही उस ग्रुप में ज्वाइन करें, क्लिक करके उस ग्रुप में आप ज्वाइन कर ले ताकि आपका पीडीएफ नोट्स वगैरह बिल्कुल मुफ्त मिले। तो ओके माय डियर स्टूडेंट, आज के क्लास में हम लोग agriculture का introduction लेकर आए हैं और साथ ही साथ इस वीडियो में हम लोग syllabus के बारे में जानेंगे, agriculture के syllabus के बारे में भी जानेंगे जो कि क्लास 12th के लिए होगी। बहुत जल्द हम लोग इलेवेंथ के लिए भी मतलब शुरू करने वाले हैं जो कि क्लास इलेवेंथ में छात्र इस बार एडमिशन लिए हैं। तो जो भी आपके दोस्त हैं ये सब सारे उनके पास ज़रूर शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ऐसा क्लास बिल्कुल फ्री में आपको कहीं नहीं मिलने वाला है। बहुत सारे क्लास होंगे जो कि आपसे पैसे लेते होंगे, 2 से 3 हज़ार रुपये आपको कोर्स के लिए लग जाते होंगे, लेकिन यहाँ पर बिल्कुल फ्री में आपको वैसे ही पढ़ाई आपको यहाँ पर भी मिलेगी। तो आइए देखते हैं agriculture. सबसे पहले हम लोग agriculture के बारे में जान लेते हैं कि agriculture आखिर जो शब्द है ये agriculture का मतलब होता क्या है। तो agriculture जो शब्द है ये लैटिन वर्ड है, यानी लैटिन शब्द है। एग्री का मतलब होता है एगर एग्री, ये शब्द से बना हुआ है, दो शब्दों से मिलके बना हुआ है। एक आपका है एग्री और दूसरा है कल्चरा। तो एग्री का मतलब होता है सॉइल यानी मिट्टी, और कल्चरा का मतलब होता है कल्टीवेशन यानी जुताई। तो इसका मतलब हुआ agriculture मतलब हुआ कल्टीवेशन ऑफ लैंड, यानी ये जो भूमि है ये कल्टीवेशन खेती करने के लिए। तो यानी ये सब सारा चीज़ agriculture दो शब्दों से मिलके बना, ये आप सभी ने जाना। अब हम देखते हैं कि agriculture की परिभाषा क्या है। तो देखते हैं, पढ़ते हैं कि कृषि मनुष्य मात्र का वह कार्यकलाप है यानी एक्टिविटी जो पृथ्वी के संसाधनों को इष्टतम उपयोग के द्वारा पांच उद्देश्यों यानी पांच उद्देश्यों के लिए इन सब चीज़ों के लिए उपयोग किया जाता है। और वो पांच एफ हैं, पांच एफ यानी फाइव एफ। अब फाइव एफ का मतलब क्या होता है? पहला एफ का मतलब होता है फूड यानी भोजन, agriculture से ये सभी मिलेगा। और दूसरा है फीड यानी दाना। फिर उसके बाद हम तीसरा फोडर यानी चारा, गाय पशुओं के लिए चारा भी करते हैं। चौथा है फाइबर यानी रेशा, ये सब जो भी हमारे कपड़े वगैरह हैं रेशे से बने जाते हैं सारा चीज़। और पांचवा है फ्यूल यानी जलावन। तो इन सब चीज़ों का हम लोग क्या करते हैं कि सारा agriculture से इन सब चीज़ों से हमें मिलता है और पाँच एफ पर हम लोग निर्भर रहते हैं। तो आप सभी ने जाना कि पाँच एफ क्या है। पहला F food, feed, fodder, fibre और फ्यूल। बहुत सारे agriculture के के अनुसार उसके विभाग मतलब होते हैं, जैसे कि फसलोत्पादन है, फलोत्पादन है, पुष्पोत्पादन है, फस, फसल का, फूल का, पुष्प फूलों का, शाकोत्पादन है, पशुपालन है, मधुमक्खी पालन, रेशम कीट पालन, ये सब सारे जो हैं, लाख कीट पालन, केचुआ पालन है, मछली पालन है, ये सब agriculture के तहत आते हैं। तो बहुत ही अच्छे से सारा चीज़ को जानेंगे और समझेंगे और देखेंगे। अब आइए हम लोग सीखते हैं agriculture की परिभाषा क्या है। तो agriculture की आधुनिक परिभाषा जो हम लोग ने अभी पढ़ा वो संक्षिप्त रूप में प्रदान करती है, यानी पाँच एफ भी आपका agriculture की परिभाषा संक्षिप्त रूप में है, लेकिन जिसके अनुसार कृषि का वह कार्यकलाप है जिसका मुख्य उद्देश्य पृथ्वी के संसाधनों को इष्टतम उपयोग के द्वारा भोजन, रेशे एवं जलावन का उत्पादन करे। यानी कृषि का वैसा है, कृषि एक ऐसी प्रकार की कार्यकलाप है, यानी एक्टिविटी है, काम करने का तरीका है, जिसका उद्देश्य क्या है कि इस पृथ्वी में जितने भी संसाधन है उसका अच्छे से उपयोग, भोजन यानी भोजन जो है, रेशे और जलावन का उत्पादन, ये सब सारा चीज़ करते हैं। वही सब सारा चीज़ यहाँ पर ENGLISH में भी लिखा गया है, तो ENGLISH मीडियम के स्टूडेंट वाले भी इस चीज़ को पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं।
अब आइए जानते हैं कि syllabus ऑफ agriculture, ठीक, आपको बिल्कुल जो भी क्लास, जितने भी कोर्स अंत तक एग्जाम तक आपको पढ़ाया जाएगा, सारा एक एक टॉपिक आपको क्लियर करवाया जाएगा। बस आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के पास जो भी आपके साथ agriculture पढ़ रहे हैं उनके पास शेयर कर दीजिए, ताकि किसी का भी पेड कोर्स यानी पैसे दो तीन हज़ार रुपये खर्च ना हो, ऐसे ही वो पढ़ लें। आप शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, यही आपका फी रहेगा। और आप जब इतना करते हैं तो मैं भी अपनी तरह से पूरी तरीके से पिछली बार की तरह अच्छे से पूरे दमखम के साथ आपके साथ लग जाऊंगा और आपके syllabus को करने लगूंगा। इस बार के बहुत सारे लड़के स्टूडेंट जो हैं syllabus को अच्छे से complete किए और तोड़ फोड़ कर आए हैं, यानी अच्छे से उन्होंने complete किया है। तो जैसा कि मैं आपको बता दूं my dear student, agriculture का एग्जाम 100 मार्क्स का है, लेकिन आपको ये 70 मार्क्स थ्योरेटिकल मिलेंगे और 30 मार्क्स आपको प्रैक्टिकल मिलेंगे। यानी 70 मार्क्स के लिए मैं आपको syllabus बताता हूँ जो कि आपको थ्योरेटिकल मिलेंगे, यानी मेरा जो भी पढ़ेंगे आप उसके अनुसार लिखने के आधार पे 30 मार्क्स आपको प्रैक्टिकल होगा। तो आइए हम लोग जानते हैं कि syllabus जो है, यानी आप सभी जानते हैं बिहार बोर्ड का syllabus 50-50% में विभाजित है। तो 50% में इसका 70 मार्क्स थ्योरेटिकल होगा, तो 35 मार्क्स इधर और 35 मार्क्स इधर। ओके my dear student, तो आपको इस यूट्यूब चैनल पर 300 मार्क्स यानी ये 100 मार्क्स और 200 हिंदी इंग्लिश का भी आपको syllabus complete कराया जाएगा। ये एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जो कि बिल्कुल मुफ्त में सारे syllabus को complete करवा रहा है और अच्छे से अच्छे मार्क्स देने का काम कर रहा है। तो कोई पैसे नहीं, कोई आपको पेड कोर्स नहीं देना है, कोई आपको ऐप नहीं लोड करना है। आपको बिल्कुल whatsapp group से जुड़ जाइए और आपके लिए बिल्कुल निःशुल्क सेवा है। तो 35 मार्क्स आपको ऑब्जेक्टिव और 35 मार्क्स आपको सब्जेक्टिव से। शॉर्ट क्वेश्चन आंसर जो है 35 मार्क्स आपको ऑब्जेक्टिव से पूछा जाएगा। तो जैसा कि अभी 2-3 सालों से कोरोना के कारण 70 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और जवाब सिर्फ 35 के आ रहे हैं, देने हैं, तो बिल्कुल वैसे ही अभी इसी पैटर्न पर समझिए। तो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर जो है आपको 20 मार्क्स का आता है और लॉन्ग क्वेश्चन आंसर 3 आपको बनाने होते हैं 15 मार्क्स के। अभी ये सब दोगुने पूछे जा रहे हैं, 20 ये पूछे जा रहे हैं, 6 ये पूछे जा रहे हैं, 6 में से 3 का जवाब देना है और 35 आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है।
तो आइए अब जानते हैं कि हमें पढ़ना क्या है। बारह क्लास का जो syllabus है आपके किताब का, किताब अगर आपके पास नहीं है तो बिल्कुल घबराने की बात नहीं है। आप चाहें तो पटना जाकर बिहार बोर्ड ये सब जो बिहार बोर्ड के अंतर्गत जो है किताबें मिलती हैं, अगर नहीं किताब भी खरीदते हैं तो कोई बात नहीं, सारा जो भी है आपको यहाँ पीडीएफ के माध्यम से मिलेगा। आप notes बना लेंगे और notes बनाने के साथ साथ quiz भी किया जाएगा। quiz आपको mcq क्वेश्चन मिलेंगे, तो आपको बिल्कुल किताब खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अध्याय, इसीलिए आप whatsapp group से ज़रूर जुड़ जाइएगा। तो आपके क्लास बारह का जो सरकारी बुक है, मेरे पास वो बुक है, तो वो जो है क्या है कि दो इकाई में बटी हुई है, इकाई एक और इकाई दो, यानी दो इकाई में बटी हुई है, दो पार्ट में बटा हुआ है, दो सेक्शन में। इकाई एक में हम सभी को सात chapter पढ़ना है और आपको इकाई दो में छः chapter. तो आइए जानते हैं वो सात chapter कौन-कौन है। पहला chapter है अध्याय एक, फसलों का वर्गीकरण, यानी इसमें फसल को बांटा गया है। दूसरा है अध्याय दो की फसलों की खेती, खेती किस प्रकार होती है ये समझना है। तीसरा फसल प्रणाली, फसल प्रणाली यानी सिस्टम किस तरीके से है। चौथा है मृदा एवं जल प्रबंधन, मिट्टी और जल का प्रबंधन कैसे होगा, किसी फसल को कितना मिट्टी की जरूरत है, मतलब कैसा मिट्टी होनी चाहिए, कितना जल का प्रबंधन होना चाहिए, ये सब सारा चीज़। पांचवा है खरपतवार प्रबंधन, यानी उसके बाद जो भी खरपतवार यानी जो फालतू के फसल उग जाते हैं खेतों में तो उसको नष्ट करने के लिए उन सब चीज़ों को पढ़ना है। उसके बाद है कृषि के क्षेत्र में हाल के रुझान, अभी जो भी सारा चीज़ चल रहा है उनके चीज़ों के बारे में जानना है। और सातवां है कृषि अर्थशास्त्र, यानी इस कृषि से फसल करने के बाद हमारा इकोनॉमिक यानी पैसों से लेन देन क्या होगा, इसका अर्थशास्त्र क्या रहेगा। तो ये सब सारा चीज़ है। तो आप ये सब syllabus अगर आज का पीडीएफ जो चाहते हैं, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप का ग्रुप का लिंक दिया रहेगा, आप ज़रूर उसे डाउनलोड करें। और डाउनलोड मतलब लिंक से जुड़ने के बाद जुड़ने के बाद आप सभी को ये वहाँ बिल्कुल मुफ्त में मिलता जाएगा। इकाई दो की अब बात करते हैं हम लोग, तो इकाई दो में क्या हम लोग सभी को पढ़ना है, इसमें छः पढ़ना है और उसमें सात पढ़ना है। टोटल यूनिट हम सभी को तेरह पढ़ना है और तेरह से आप सभी को सत्तर मार्क्स आएंगे। तो देखते हैं कि क्या क्या है। एक में पढ़ना है उद्यान विज्ञान संबंधी बुनियादी जानकारी, यानी जो भी उद्यान विज्ञान ये सब शादी हैं उनके पीछे थोड़ी सी बुनियादी आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। फलों तथा प्लांटेशन फसलों का उत्पादन, फलों का प्लांटेशन यानी पौधों का, फलों का या फसलों का ये सब प्लांटेशन कैसे किया जाता है। सब्जियां तथा मसाला का फसलों का उत्पादन, सब्जियों का, मसालों का, इन सब का। फूल औषधीय तथा संगधीय पौधे के लिए बारे में जानना है।
पांचवा है पौधे संबंधी सब्जियों की खेती। छठा प्रसार शिक्षा। तो ये सब सारा चीज़ जो है पढ़ना है और बारह का syllabus इतना में ही कंप्लीट हो जाएगा। तो ओके माय डियर स्टूडेंट, आप सभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा व्हाट्सअप का ग्रुप का लिंक, आप सभी जुड़ जाइए और मैं अपना नंबर भी दे दूंगा। किसी को कोई भी त्रुटि है आप ज़रूर संपर्क करें, आपका सपोर्ट ही मेरे लिए फ़ी रहेगा। आप जब सब्सक्राइब करेंगे और शेयर करेंगे वही मेरे लिए सबसे बड़ी फ़ी है। कोई दो हज़ार तीन हज़ार फीस यहाँ पर नहीं है, बिल्कुल सारे notes quiz टेस्ट सारे बिल्कुल फ्री हैं। ओके माय डियर स्टूडेंट, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और शेयर कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको मतलब लोगों के पास भेजने का प्रयास करें। यही मेरा मोटो है, ताकि शिक्षा सभी के लिए, education for all. Thanks a lot.